हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज की वीडियो में हम शीशे की वेस्ट बॉटल्स को हम लोग रिसाइकल करना सीखेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वास बनाने के लिए हमें खाली पड़ी हुई अचार की बॉटल्स चाहिए। किसान केचप की अगर बॉटल्स हो आपके पास तो वो भी हम इस्तेमाल में ले सकते हैं। जैम की खाली शीशे की बॉटल्स भी इस्तेमाल में ले सकते हैं। बॉटल्स को आप खाली कर लें। उसके बाद हमें बॉटल्स को गर्म पानी में डालना है और आप इसमें थोड़ा सा सोप ऐड कर दें, थोड़ा सा हम इसमें साबुन ऐड कर दें झाग के लिए। दो मिनट के बाद आप देखेंगे कि इसका लेबल हटना स्टार्ट हो जाएगा। बॉटल को निकालने के बाद हम लेबल इजीली रिमूव कर सकते हैं। मैं ब्लू एशियन Paint यूज़ में ले रही हूँ। थोड़ा सा ब्लू Paint आप कंटेनर में निकालें, देन उसमें थिनर ऐड करें। ये कलर काफ़ी थिक होता है, इसे डाइल्यूट करने के लिए हम थोड़ा सा थिनर ऐड करेंगे। थिनर ऐड करने के बाद हमें ये कलर बॉटल में डालना है। धीरे धीरे हमें ये कलर बॉटल में डालना है। इसके बाद आप कैप लगा के, ढक्कन लगा के हमें बॉटल को बंद करना है एंड हमें अच्छे से बॉटल को शेक करना है, बॉटल को रोल करना है ताकि जो कलर है हमारा वो इक्वली सारी साइड्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। उसके बाद हमें ढक्कन खोलना है और जो एक्स्ट्रा Paint है हमारा वो हमें धीरे धीरे बॉटल को उल्टा करके Paint की बॉटल में वापस डालना है। सेम इसी तरह मैंने ग्रीन कलर इस्तेमाल में लिया है। ग्रीन कलर बॉटल में डालने के बाद धीरे धीरे हमें इसे शेक करना है, रोल करना है ताकि कलर हमारा सारी साइड्स में स्प्रेड हो जाए। सेम इसी तरह हम वाइट कलर इस्तेमाल में लेंगे। वाइट एशियन Paint डालने के बाद हमें बॉटल को रोल करना है, शेक करना है ताकि कलर इक्वली स्प्रेड हो जाए। और उसके बाद हमें कैप खोल के सारा एक्स्ट्रा Paint वापस Paint बॉक्स में डाल देना है। ये मैंने और भी बॉटल्स में कलर डाला है एंड इन्हें आप ओवरनाइट सूखने के लिए छोड़ दें। ये कलर मैंने ग्रीन एंड ब्लू को मिक्स करके बनाया है। पूरी रात कलर को छोड़ने के बाद अगले दिन ये कलर सूख जाएगा। सेम इसी तरह हम लोग एक्राइलिक कलर भी यूज़ में ले सकते हैं। अगर आप 15 इयर्स छोटे हैं, अगर आप यंग हैं तो आप प्लीज़ Paint अवॉइड करें और कोशिश करें कि आप लोग एक्राइलिक कलर ही यूज़ में लें। सो, इसको हम एक्राइलिक कलर की हेल्प से भी बना सकते हैं। बाहर Paint हमने नहीं किया है बिकॉज ये पता ही नहीं चलेगा कि आपकी बॉटल शीशे की है, वो ग्लास की है। सो इसीलिए हमने अंदर Paint किया है। Paint सूखने के बाद अब हमें इसमें बाहर Lace लगाना है। मैंने कॉम्प्लीमेंट्री कलर यूज़ में लिए हैं, अपोजिट कलर यूज़ में लिए हैं। सो ग्रीन पे मैंने रेड Lace लगाई है। हमें अच्छे से मेज़र करना है कि कितनी Lace इस पे लगेगी, देन कटिंग करके Scissor की हेल्प से हमें कट करना है। उसके बाद हमें इस पर Fabric Glue लगाना है बिकॉज़ ये क्लोथ है, सो इस पर हमें Fabric Glue लगाना है, अच्छे से हमें लगाना है, इस चीज़ में हमें कंजूसी बिल्कुल नहीं करनी है। Fabric Glue लगाने के बाद हमें Lace को बॉटल पे अच्छे से लगाना है। लगाने के बाद हमें इस पे Rubber Band लगानी है ताकि ये अपनी जगह फिक्स रहे और सूख जाए। सेम इसी तरह मैंने इस बॉटल पे डार्क ब्लू कलर यूज़ में लिया है और इस पर मैं वाइट Lace लगा रही हूँ बिकॉज़ डार्क पे लाइट कलर नज़र आता है। अगर मैं डार्क पे डार्क कलर यूज़ में लेती तो वो नज़र नहीं आता। सो, इसको हमें अच्छे से ग्लू की हेल्प से लगाना है एंड देन हमें Rubber Band से इसको स्टिक करना है। सेम इसी तरह मैं क्रीम बॉटल पे डार्क ब्लू Lace लगाऊंगी, ग्रीन बॉटल पे सिल्वर Lace लगाऊंगी फोर लेयर्स में, ब्लू बॉटल पे मैं येलो Lace लगाऊंगी थ्री लेयर्स में और वाइट बॉटल पे मैं ब्लैक Lace लगाऊंगी। जब आपको लगे कि आपकी Lace सूख गई है, ग्लू सूख गया है, तो हमें Rubber Band निकाल देना है। ये आप देख सकते हैं कि ये कितने अच्छे लग रहे हैं। जब हमारा ग्लू सूख जाए, बॉटल में थोड़ा सा पानी डाल के हमें इसे अच्छे से शेक करके धोना है बिकॉज इसमें हमने थिनर ऐड किया है। सो अगर वो एक्स्ट्रा बचा है या जो भी अंदर केमिकल्स हैं वो अच्छे से साफ हो जाए। अब हम इसमें पानी भरेंगे। पानी हमें फुल नहीं भरना है, थोड़ा सा हमें स्पेस छोड़ना है बिकॉज हम इसमें Money Plant लगाएंगे तो पानी ओवरफ्लो नहीं होना चाहिए। अगर आपके घर में Money Plant है तो Money Plant की हमें टहनी लेनी है। टहनी में हमें रूट्स नज़र आएंगी, जड़ें नज़र आएंगी। जड़ों के बराबर से ही हमें काटना है, उसके पास से हमें काटना है, वहाँ से रूट्स निकलना स्टार्ट हो जाती हैं। जब आप टहनी को काटें तो उसे जड़ के करीब से काटना है, जड़ के बराबर से काटना है। आपको थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी बारीक बारीक आपको जड़ें नज़र आएंगी। ये आप देख सकते हैं कि Money Plant में कितनी बारीक बारीक जड़ें हमें दिखाई दे रही हैं। जड़ के करीब से हमें इसे काटना है, टहनी को काटना है और हमें इसे किसी भी बॉटल में हम इसे लगा सकते हैं। ये आप देख सकते हैं कभी कभार ये जड़ें इतनी बड़ी भी हो जाती हैं। जड़ों के पास से हमें इसे काटना है और बॉटल में लगाना है। दो महीने के अंदर ये जड़ें इतनी बड़ी हो जाती हैं और उसमें नई लीव्स आना स्टार्ट हो जाती हैं। Money Plant की टहनी काट के हमें इस तरह से बॉटल में लगाना है और आप इसे विंडो में, शेल्फ पे, टेबल पे, कहीं पे भी डेकोरेट कर सकते हैं। Pressure spray bottle की हेल्प से हमें Money Plant में स्प्रे करना है। इसे हमें टेन टू फिफ्टीन टाइम्स पंप करना है। पंप करने के बाद हमें Money Plant पे पानी स्प्रे करना है। ये हमें डेली मॉर्निंग करना है।
विंडो में डेकोरेट करने के बाद कहीं पे भी आपसे डेकोरेट करें, वहाँ पे आपसे डेली सुबह उठ के पानी स्प्रे करें ताकि आपके Money Plant बिल्कुल फ्रेश रहें। डेली सुबह उठ के हमें इस पर पानी स्प्रे करना है with the help of the pressure spray bottle. इस तरह आप इससे विंडो में डेकोरेट कर सकते हैं और डेली सुबह उठ के पानी स्प्रे करें। महीने में एक बार हमें इसका पानी ज़रूर बदलना है। आप चाहें तो वीक में एक बार बदल सकते हैं, बट महीने में एक बार तो हमें इसका पानी ज़रूर बदलना है। Money Plant हमारी हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशियल है। अभी इस कोविड के टाइम में, इस पैंडमिक के टाइम में Money Plant हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये एयर को प्योरीफाई करता है, एयर में जितने भी पॉल्यूटेंट होते हैं उन सबको रिमूव करता है, स्ट्रेस रिमूव करता है, एंग्जाइटी रिमूव करता है और हमें बेहतर ऑक्सीजन देता है, हमारी बॉडी में ऑक्सीजन के लेवल को बैलेंस रखता है। Money Plant को हम इसी तरह सिंक पे डेकोरेट कर सकते हैं, स्टेयर्स पे लगा सकते हैं, विंडो में लगा सकते हैं, वॉल पे, शेल्फ पे। अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं, क्वेरीज हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स के थ्रू बताइए, हमारे साथ शेयर करिए। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करिए।